एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं समय बड़ा बलवान और काल बड़ो शिकारी। जिस जिन्ना ने पाकिस्तान को बनाया और भारत से अलग कर पाक बना, उस जिन्ना की तस्वीर हटाई जा रही है नोटों से। और जानेंगे उसकी तस्वीर की जगह किनकी तस्वीर आ रही है, जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ नेपाल में अचानक से राष्ट्रपति के आर्थिक सलाहकार को देना पड़ा इस्तीफा। और मामला क्या था? मामला है 100 रुपए के नोट पर नक्शे में भारतीय क्षेत्र। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जिन्ना बहुत कम लोग जानते होंगे कि जिन्ना मूल रूप से एक हिंदू थे। जिन्ना भाई पुंजा, इनके 7 बच्चे थे। एक गुजराती हिंदू जिनके सबसे बड़े बेटे का नाम था जिन्ना, माँ मीठी बाई। हिंदू में ये खोजा कास्ट के थे। बाद में कई कारणों से ये सिंध गए और सिंध में व्यापार व्यवसाय किया। जब ये वापस अपनी कम्युनिटी में आए तो फिर कम्युनिटी में इनको एंट्री नहीं मिली और इन्होंने अपने आप को कन्वर्ट कर लिया और कन्वर्ट करके तब तक ये मुस्लिम बन गए। उनके ही बेटे जिन्ना थे। जिन्ना एक अगर मूल निकालेंगे तो हिंदू थे और कन्वर्टेड मुस्लिम हुए। और उसके बाद ये लत लगी, ये तरीका लगा कि इन्होंने मुस्लिम राष्ट्र का गठन ही कर दिया। और मुस्लिम राष्ट्र गठन होने के बाद जिन्ना को पाकिस्तान में काफ़ी अहमियत भी मिली। जिन्ना के नोट छपने लगे, जैसे महात्मा गांधी के नोट, महात्मा गांधी की तस्वीर होती है नोटों पर, वैसे पाकिस्तान में जिन्ना की तस्वीर होती है नोटों पर। पर अभी बात हो रही है कि जिन्ना की जगह जुल्फिकार अली भुट्टो को यहाँ पर सम्मान मिलना चाहिए और तस्वीरों में उनका फोटो लगना चाहिए। दरअसल मामला क्या है, एक प्रस्ताव आयोजित किया गया है। इस प्रस्ताव में ये कहा गया है कि जुल्फिकार अली भुट्टो की जिंदगी बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान के काम के लिए गुजरी है। वैसे आपको बता दें, जुल्फिकार अली भुट्टो अगर जिंदा रहते तो पाकिस्तान को बदल देते, भले वो भारत के लिए सही हो या ना हो, पाकिस्तान के लिए ये बंदा बहुत सही था और उसने पाकिस्तान में रिफॉर्म्स लाने की बहुत ज़्यादा कोशिशें भी की थी। जुल्फिकार अली भुट्टो को कई नज़रिए से देखा जाता है कि पाकिस्तान के लिए परमाणु बम बनाने की बात हो या फिर पाकिस्तान की आर्थिक सुरक्षा हो, जुल्फिकार ने काम करना शुरू कर दिया था। कहा जाता है कि भुट्टो ने ही कहा था जब बड़ी बेइज्जती हुई थी 1971 की लड़ाई में, तब कि हम घास खाकर रहेंगे लेकिन हम परमाणु बम जरूर बनाएंगे। और समझ लीजिए कि सब कुछ अच्छा चलता अगर यहाँ पर जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ जनरल जियाउल हक नहीं आ जाता। जनरल जियाउल हक जिसे सेना का सुप्रीम बनाया भी था भुट्टो ने ही, उन्होंने आखिरकार 1979 में रावलपिंडी में फांसी की सज़ा दे दी और उनमें भुट्टो की मौत हो गई। भुट्टो की मौत के काफ़ी साल बाद अभी हाल फिलहाल में पाकिस्तान की कोर्ट ने आखिर माना कि नहीं, भुट्टो को गलत तरीके से मृत्युदंड दिया गया और ये एक पॉलिटिकल चीज़ थी, राजनीति के तहत किया गया, ऐसा किया नहीं जाना चाहिए था। अब कहा जा रहा है कि अब सम्मान दिया जाना चाहिए और भुट्टो की तस्वीरें लगनी चाहिए जो रुपए हैं, नोट हैं उसमें, और सरकार को कायदे अवाम यानी लोगों का नेता के उपाधि से नवाजा जाना चाहिए और पाकिस्तान का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है निशाने पाकिस्तान, वो भी देना चाहिए। करेंसी नोटों पर भुट्टो की तस्वीर छापने की मांग के अलावा कहा जा रहा है कि भुट्टो का एक बड़ा सा स्मारक बनना चाहिए और उसकी कब्र को राष्ट्रीय तीर्थ स्थल घोषित कर देना चाहिए। मतलब कोई भी बाहरी नेता आता है तो वो जरूर वहां मत्था टेकने जाएगा, जैसे कि महात्मा गांधी के समाधि स्थल पर लेकर जाया जाता है। इसके अलावा ऐसा भी कहा जाता है कि एक नए श्रेणी का पुरस्कार का भी घोषणा होना चाहिए जुल्फिकार भुट्टो पुरस्कार के नाम से। अब बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कोशिश की जा रही है कि भुट्टो को फिर से सम्मान दिया जाए। वैसे ही मुझे ऐसा लगता है कि सारे नोटों से तस्वीरें नहीं हटाई जाएंगी, बल्कि कुछ नोटों में जिन्ना की तस्वीर हो सकती है और कुछ नोटों में भुट्टो की तस्वीर हो सकती है। आने वाले समय में कई सारी नई चीज़ें हमें देखने को मिल सकती है पाकिस्तान के नोटों में। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ नेपाल में 100 रुपए के नोट पर नक्शे से एक बड़ा हाहाकार मचा हुआ है। अब तो नेपाल के जो राष्ट्रपति के सलाहकार थे आर्थिक क्षेत्र के, उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है। नेपाल के राष्ट्रपति के आर्थिक सलाहकार ने क्यों इस्तीफा दिया है? क्योंकि उन्होंने आलोचना की थी नेपाल सरकार के फैसले का। नेपाल सरकार के फैसले का आलोचना करते हुए उन्होंने कहा था कि देखिए, ये जो किया जा रहा है ना, नोटों में भारत द्वारा कंट्रोल्ड इलाकों को दिखाया जा रहा है, ये नेपाल की सबसे बड़ी भूल है। कौन है ये? स्क्रीन पर इनकी तस्वीर देख रहे हैं, चिरंजीवी नेपाल, जो नेपाल के केंद्रीय बैंक के पूर्व गवर्नर भी रहे हैं। ये कोई छोटे मोटे इंसान नहीं रहे हैं। और उसके बाद ये आर्थिक सलाहकार भी नेपाल के रहे हैं। तब जाकर इन्होंने इस बात को कहा कि लिपियन धुरा हो, लिपुलेख हो, काला पानी है, जो भारत के कंट्रोल में है, उसे नेपाली नक्शे में शामिल करने का कदम एक नासमझी भरा कदम है। उनकी इस टिप्पणी के बाद आग लग गई नेपाल के कई सारे नेताओं की, जिनमें एक है केपी शर्मा ओली। इस वक्त जो सरकार है उस सरकार में केपी शर्मा ओली और प्रचंड की सरकार है। इससे पहले प्रचंड और शेर बहादुर देउबा की सरकार थी, पर वो टूट गई और यहाँ पर अब कम्युनिस्ट पार्टियों का मिलन हो गया। कम्युनिस्ट पार्टियों के मिलन के बाद इस चीज़ को तो माना ही गया कि भारत के विरोध में ऐसे कदम उठाए जाएंगे, भड़काऊ कदम उठाए जाएंगे जो नेपाल की जनता को भारत से दूर करे। जहर भरा जाएगा ताकि अकेला अकेला किया जा सके और जब अकेला हो जाए तब फिर उसको अपने कब्जे में लिया जा सके। ऐसा ही सीन अब यहाँ पर चलना शुरू हो चुका है। अब इस्तीफा इन्होंने दे दिया और इस्तीफा देने के बाद प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल ने राष्ट्रपति से बातचीत किया कि इसका इस्तीफा स्वीकार किया कि नहीं स्वीकार किया, और पता चला कि इस्तीफा स्वीकार हो चुका है। भारत में पूर्व राजदूत रहे नीलांबर आचार्य, नेपाल के भ्रष्टाचार विरोधी निकाय के पूर्व प्रमुख सूर्यनाथ उपाध्याय, पूर्व राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी के सलाहकार सुशील पयाकुरेल, कई ऐसे लोग थे जिन्होंने इस बयान के बाद चिरंजीवी नेपाल को पद से हटाने की मांग की थी। 4 मई को 100 रुपए के नोटों पर मौजूद मानचित्र में भारतीय क्षेत्र शामिल करने के नेपाल सरकार के फैसले के सार्वजनिक होने के तुरंत बाद चिरंजीवी नेपाल ने कहा था कि मैं राष्ट्र बैंक के पूर्व गवर्नर के रूप में इस कदम का विरोध करता हूं, न कि राष्ट्रपति के सलाहकार के रूप में। उन्होंने कहा था कि नेपाल का भारत के साथ क्षेत्र के कुछ हिस्सों को लेकर विवाद होना एक बात है, लेकिन मुद्रा में ऐसे मानचित्र को छापना जो दो पड़ोसियों सहित अंतर्राष्ट्रीय निकायों द्वारा मान्यता प्राप्त मानचित्र से अलग हो, मूर्खतापूर्ण है। आपको बता दें, अब यहाँ पर चीन का खेल शुरू हुआ है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।